Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 28, ठीक है। इससे पहले हमने एक से लेकर 27 तक सभी को एक एक करके डिस्कस कर लिया है, ठीक है। ये हम बात कर रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हमने सभी को एक एक करके डिस्कस कर लिया है अच्छे से। अगर आपने वो नहीं देखे तो पहले अगर आप उनको देखेंगे तो ये आपको ईजिली समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। कोई भी नई लेटेस्ट न्यूज़ आती है वो हम इस पर अपलोड करते रहते हैं, ठीक। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है स्वतंत्र मूलक पर एक विस्तृत टिप्पणी लिखिए। क्या लिखना है? स्वतंत्र मूलक पर एक विस्तृत टिप्पणी लिखनी है, ठीक है, डिटेल्ड, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा। अब तक देखा था कि मतलब एक टिप्पणी लिखी है, शॉर्ट नोट लिखी है, लेकिन अब क्या करना है, थोड़ा डिटेल में इसको बताना है कि आपका फ्री रेडिकल जो है वो क्या होता है, ठीक है, इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, तो ये आपको बताना है, ठीक है। कह रहा है write a detailed note on free radical. Free radical यानी कि स्वतंत्र मूलक पर एक विस्तृत टिप्पणी आपको लिखनी है। तो चलिए हम बात करते हैं, कह रहा मुक्त मूलक, फ्री रेडिकल। तो फ्री रेडिकल मतलब सीधी सी बात है कि किसी परमाणु पर या किसी परमाणु के समूह पर एक या एक से अधिक, ठीक है, एक या एक से अधिक अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों को ही हम क्या कहते हैं, फ्री रेडिकल कहते हैं, ठीक है। एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉनों को हम क्या कहते हैं, फ्री रेडिकल कहते हैं। कह रहा है परमाणु या परमाणुओं का वह समूह, या कोई परमाणु हो या बहुत सारे परमाणु हो, उनका समूह जिसमें एक या एक से अधिक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, मुक्त मूलक कहलाता है। क्या कहलाता है? मुक्त मूलक कहलाता है। चाहे वो एक परमाणु हो या परमाणुओं का क्या हो, ग्रुप हो, समूह हो, उन पर एक या एक से अधिक अगर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको दिखाई देते हैं तो क्या कह देंगे हम उसको, मुक्त मूलक कह देंगे, फ्री रेडिकल कह देंगे, ठीक है। एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मुक्त मूलक, क्या? मुक्त मूलक। यहाँ पर बात करें अगर हम Cl की, क्लोरीन, जिस पर एक डॉट आपको दिखाई दे रहा है, तो ये क्या है आपका अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। क्या है? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इसी को हमने क्या कह दिया, फ्री रेडिकल कह दिया, ठीक है, फ्री रेडिकल यानी कि मुक्त मूलक कह दिया। तो यहाँ पर क्या है, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रॉन युक्त मुक्त मूलक, एक ऐसा ये एटम दे रखा है जिस पर एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या हो जाएगा आपका मुक्त मूलक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन दे रखा है, ठीक है, दो ऑक्सीजन आपको दे रखे हैं, दोनों पे आपका एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है। तो कह रहा है दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन युक्त मुक्त मूलक, ये कैसा हो जाएगा, दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन युक्त, दोनों पे एक एक इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है, ठीक है, वो भी कैसा है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसको हम क्या कहेंगे, दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन युक्त मुक्त मूलक आपका हो जाएगा, ठीक है। तो कह रहा है मुक्त मूलक को बनाने की विधियां, ठीक है, प्रिपरेशन, यानी कि मुक्त मूलक किस तरह से इसका निर्माण किया जाता है या किस तरह से हम इसको बना सकते हैं, ये आपको कुछ विधियां यहाँ पर दे रखी हैं जो कि आपको सीखना है, बनाने की विधियाँ, ठीक है, प्रिपरेशन। नंबर एक की अगर हम बात करें तो कह रहा है प्रकाश रासायनिक विखंडन। प्रकाश रासायनिक विखंडन यानी कि सूर्य के प्रकाश में हम क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे। कह रहा है सूर्य के प्रकाश अथवा उच्च ऊर्जा युक्त किरणें जैसे आपकी पराबैंगनी पराबैंगनी प्रकाश और आपका कार्बनिक यौगिक को अपघटित करके मुक्त मूलक बनाते हैं, ठीक है। तो ये कब बनेगा, जब सूर्य के प्रकाश हो या उच्च ऊर्जा युक्त आपकी पराबैंगनी किरणें हो, ठीक है, किरणें हो, जिनको कौन सी किरणें हो सकती हैं आपकी, पराबैंगनी प्रकाश हो सकता है, ठीक है। इसमें कार्बनिक यौगिक को हम अपघटित करके क्या बना लेते हैं, मुक्त मूलक का निर्माण कर लेते हैं। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर आपको सी एल टू दिखाई दे रहा है, ठीक है, सी एल टू, ठीक, एक सी एल दूसरा सी एल, बीच में क्या है आपका बॉन्ड। अब यहाँ पर हमने क्या दे दिया, ये आपका दिखाई दे रहा है यूवी, ठीक है, अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी प्रकाश हमने इसको दे दिया, ठीक है, पराबैंगनी प्रकाश की उपस्थिति में हमने इसको रख दिया। अब क्या होगा, इसके बीच का जो बॉन्ड है, ठीक है, इसके बीच का जो बॉन्ड है वो टूट जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो बॉन्ड टूटेगा वो कैसा होगा, वो आपका होमोलिटिक फ्यूजन होगा, ठीक है, यानी कि बराबर बराबर भागों में बट जाएगा। दो इलेक्ट्रॉनों से मिलकर अगर ये बॉन्ड बना है तो एक इलेक्ट्रॉन इस पर आ जाएगा और दूसरा इलेक्ट्रॉन आपका इस वाले Cl पे आ जाएगा, ठीक है, यानी कि ये बॉन्ड बीच में से आपका ब्रेक हो जाएगा। तो एक एक इलेक्ट्रॉन आपको Cl पे देखने को मिल जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आपको दूसरे Cl पे मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, क्लोरीन का हमने क्या किया, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन या अल्ट्रावायलेट प्रकाश की उपस्थिति में इसका हमने प्रकाश विद्युत अपघटन कर दिया, रासायनिक प्रकाश अपघटन विखंडन कर दिया, तो आपको क्या मिल गया, क्लोरीन के दो फ्री रेडिकल आपको यहाँ पर मिल गए हैं, ठीक है। तो ये आपका कैसे हो जाएगा, प्रकाश रासायनिक विखंडन द्वारा, ठीक है। दूसरा कह रहा है दुर्बल बंधों वाले यौगिकों का तापीय विखंडन द्वारा। दुर्बल बंध मतलब ऐसे मॉलिक्यूल होंगे जिनके बीच में जो बॉन्ड होगा वो कैसा होगा, वीक बॉन्ड होगा, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, तापीय विखंडन द्वारा इनका मूलक बना लेंगे, ठीक है। कह रहा है पराक्साइड, जिनमें आपका क्या होता है, पराक्साइड दुर्बल ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड, मतलब ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्ड होता है वो कैसा होता है, वीक बॉन्ड होता है, गर्म करने पर समविखंडित होता है, समविखंडित, ठीक है, जिसे हम होमोलिटिक फ्यूजन कहते हैं। क्या कहते हैं, होमोलिटिक, होमोलिटिक फ्यूजन, ठीक है, यानी कि समविखंडन, ठीक। तो यहाँ पर देखो इसमें क्या होगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन, अब देखो ये आपको दे रखा है एक एग्जाम्पल, ये आपका क्या है सी सिक्स एच फाइव, ये आपका है, यहाँ पर देखो sorry C six H five C O two का होल टू एच, क्या है आपका सी ओ टू का होल टू एच। तो ये आपका C six H five C O और यहाँ पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में आपका क्या है, एक बॉन्ड है, फिर आपका क्या हो जाएगा सी ओ, फिर आपका सी सिक्स और एच फाइव, ये है आपका, ठीक है। यानी कि जिनमें इसी बॉन्ड को हम कहते हैं परऑक्साइड बॉन्ड, इस बॉन्ड को क्या कहते हैं, परऑक्साइड बॉन्ड, ठीक है, परऑक्साइड बॉन्ड, जो कि कैसा होता है आपका वीक बॉन्ड होता है। तो यहाँ पर हमने क्या करा, 60 से 100 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हमने इसको दे दिया या इसको इतना हीट कर दिया, ठीक है। जब हम इसको इतना टेम्परेचर देंगे तो क्या होगा, इसके बीच में जो बॉन्ड है आपका ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड जो कि आपका वीक बॉन्ड है, ये क्या होगा, विखंडित हो जाएगा, टूट जाएगा। वो भी कैसा होगा, समविखंडन होगा इसमें, ठीक है। यानी कि एक इलेक्ट्रॉन इस वाले ऑक्सीजन पे आ जाएगा आपका, दूसरा इलेक्ट्रॉन इस वाले ऑक्सीजन पे आ जाएगा। एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दोनों बराबर बराबर बट जाएंगे, ठीक है। तो ये कहाँ जाएगा आपका, इस वाले ऑक्सीजन पे एक इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाएगा, प्लस दूसरा इलेक्ट्रॉन आपको दूसरे वाले ऑक्सीजन पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपके दो मूलक यहाँ से बन जाएंगे, एक फ्री एक मूलक हो जाएगा आपका, दूसरा मूलक आपका ये हो जाएगा। तो ये मूलक आपका हो जाएगा, ठीक है, कब, जब दुर्बल बंध हो, ठीक है, और उसका हम क्या करें, तापीय विखंडन कर दें। दुर्बल बंध का तापीय विखंडन अगर हम कर दें तो भी हमें आपको तो भी हमें मूलक देखने को मिल जाएगा या मूलक प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। थर्ड आपका कह रहा है प्रबल सह सहबंध वाले यौगिकों को बहुत उच्च ताप पर गर्म करने पर समविखंडन होता है। क्या होता है, समविखंडन, यानी कि प्रबल सहबंध, यानी कि ऐसे यौगिक जिनके बीच में बॉन्ड स्ट्रांग होता है, कैसा होता है, स्ट्रांग बॉन्ड होता है या प्रबल बंध सहबंध होता है, उनका उनका जो बॉन्ड ब्रेक होता है वो कैसा होगा, वो कब होगा, जब हम उनको बहुत ज़्यादा ताप पर गर्म करते हैं। क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा ताप पर हम उनको गर्म करते हैं तो इनके बीच का बॉन्ड टूटता है, ठीक है। ये बॉन्ड कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग। यहाँ पर भी कार्बन, यहाँ पर भी कार्बन, यहाँ पर भी कार्बन, तीन यहाँ पर आपको एटम्स दिखाई दे रहे हैं, इन जिनमें किसी भी एटम्स के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कोई डिफरेंस आपको दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है। कार्बन कार्बन कार्बन, ठीक है, सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। तो यहाँ पर इनके बीच में जो ये बॉन्ड बना हुआ है, ठीक है, कोई सा भी बॉन्ड एक ब्रेक होगा, चाहे आप दोनों ब्रेक कर लो एक एक करके। मान लो अगर ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा तो हमें इसको क्या करना होगा, हाई टेम्परेचर हमें इसको देना पड़ेगा, ठीक है, उच्च ताप पर इसको हमें गर्म करना पड़ेगा, हीट करना पड़ेगा। तो सी एच थ्री और सी एच टू, मान लो पहला बॉन्ड ये टूट गया आपका, एक इलेक्ट्रॉन इस पर आ जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ आ जाएगा। तो एक इलेक्ट्रॉन आपको इस वाले कार्बन पे देखने को मिल जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन आपको इस वाले कार्बन पे देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। उच्च ताप हमने दे दिया तो C H three C H two इस पर free radical plus C H three इस पर क्या आ जाएगा आपका फ्री रेडिकल। तो ये आपके क्या बन जाएंगे, मुक्त मूलक बन जाएंगे। कब, जब प्रबल सहबंध वाले यौगिकों को उच्च ताप पर गर्म करते हैं, ठीक है, तब भी इनमें क्या हो जाता है आपका समविखंडन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको क्या मिल जाएंगे, मूलक देखने को मिल जाएंगे। फोर्थ कह रहा कोल्बे वैद्युत संश्लेषण। क्या है, कोल्बे वैद्युत संश्लेषण की अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसमें भी फ्री रेडिकल का निर्माण होता है। वो किस तरह से होता है, फोर्थ नंबर कोल्बे वैद्युत संश्लेषण, कोल्बेज इलेक्ट्रोलाइटिक सिंथेसिस। इसमें क्या होगा, कोई भी कंपाउंड, कोई ऐसा कंपाउंड होगा जो जल में डालने पर अपने आयनों में विघटित हो जाएगा या टूट जाएगा, उसी को कहते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, ठीक है। तो मान लो यहाँ पर आपको दे रखा है C H three C double O N A, ठीक, क्या दे रखा है C H three C double O N A, जिसे हम कहते हैं सोडियम एसीटेट। अब सोडियम एसीटेट को हमने क्या करा, प्रकाश दे दिया, ठीक है।
क्या, वैद्युत संश्लेषण यानी कि इलेक्ट्रोलिटिक, ठीक है, इलेक्ट्रोलिटिक इसका हमने सिंथेसिस करा दिया, ठीक है। तो क्या होगा, इसके बीच का एक बॉन्ड टूट जाएगा। मान लो ऑक्सीजन और सोडियम के बीच का बॉन्ड यहाँ पर टूट गया, ठीक है, ऑक्सीजन और सोडियम, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये कुछ इस तरह से आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन और सोडियम के बीच, सोडियम के बीच का जब बॉन्ड टूटेगा तो कहाँ पर आ जाएगा, ऑक्सीजन पे निगेटिवली चार्ज आ जाएगा और सोडियम पे कैसा आ जाएगा आपका, पॉजिटिवली चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, ये आपका एसीटेट एनायन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एसीटेट एनायन बन जाएगा, ठीक है। अब देखो इसमें दो क्रियाएं होती हैं, एक आपका एनोड पर होगा, दूसरा कहाँ होगा आपका कैथोड। एनोड की अगर हम बात करें तो एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। क्या होता है आपका, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, जो इसमें एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ऑक्सीजन पर, ये बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ऑक्सीजन एनोड पे क्या होता है आपका ऑक्सीडेशन, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन के पास में जो इलेक्ट्रॉन है तो इसका क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है, ऑक्सीजन से। तो इस पर क्या रह जाएगा, एक फ्री रेडिकल रह जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये होगी हमारी क्रिया किस पर, एनोड पे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, ठीक है। अब क्या बन गया, अब ये आपका बन गया मूलक। क्या बन गया, ये आपका मूलक बन गया, ठीक है। ये चार इलेक्ट्रॉन तो प्रेजेंट रहते हैं, ऑक्सीजन दो बंध बनाने के बाद भी उस पर दो लोन पेयर प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन ये दो लोन पेयर हैं इस पर, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन इस पर प्रेजेंट, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए कैसा हो जाएगा आपका, मुक्त मूलक हो जाएगा, फ्री रेडिकल हो जाएगा। ये किसकी बात है, एनोड की बात है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट कह रहा है CO2 का निष्कासन। अभी जो हमें मिला था एक मुक्त मूलक, यहाँ से अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल दें, किसको निकाल दें, कार्बन डाइऑक्साइड को अगर हम यहाँ से निकाल दें, ये देखो ये ये आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से अगर हम CO2 निकाल दें, क्या निकाल दें, CO2 निकाल दें तो आपका क्या बचेगा, एक फ्री रेडिकल इस पे है, ठीक है। अब देखो CO2 कब निकलेगा, जब ये वाला बॉन्ड आपका टूटेगा जब ही तो CO2 निकलेगा। जब ये बॉन्ड टूटेगा तो एक फ्री रेडिकल इस पे आ जाएगा, एक फ्री रेडिकल इस पे आ जाएगा आपका, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, यानी कि CO2 क्या बन जाएगा, C डबल बॉन्ड O और डबल बॉन्ड O, इतना बन जाएगा। और तीसरा क्या रह जाएगा, CH3 एक रेडिकल रह जाएगा। CO2 का निष्कासन, अब क्या कर दो, यहाँ से CO2 को बाहर निकाल दो, ठीक है। ये आपका फ्री रेडिकल दे रखा है CH3 और CO, इस पे दो लोन पेयर के साथ में एक फ्री रेडिकल। अब ये कब निकलेगा, जब ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा, इस पे एक रेडिकल आ जाएगा आपका कार्बन पे, एक रेडिकल इस वाले कार्बन पे आपका आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा, ये बॉन्ड टूट जाएगा यहाँ से और ये CO2 जो है बाहर निकल जाएगा डबल बॉन्ड के फॉर्म में। ये कुछ इस तरह से आपका CO2 बाहर निकल जाएगा और ये जो CH3 है इस पर एक फ्री रेडिकल यानी कि एक फ्री एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, तो ये आपका क्या बन जाएगा, मुक्त मूलक। ये वाला आपका क्या बन जाएगा, मुक्त मूलक, ठीक है, CH3 ethyl मुक्त मूलक हम मैथिल मुक्त मूलक आपका जो है बन जाएगा। अब देखो इसकी रिएक्शंस कुछ दे रखी है, यानी कि कुछ अभिक्रियाएं इसकी दे रखी हैं, क्या होती हैं रिएक्शंस यानी कि अभिक्रियाएं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है संयोग यानी कि कॉम्बिनेशन, कह रहा है समान या विभिन्न मुक्त मूलक आपस में संयोग करके, या तो समान हो या विभिन्न हो, दो अलग अलग तरह के मुक्त मूलक भी हो सकते हैं, आपस में संयोग करके डाइमर बनाते हैं। क्या बनाते हैं, डाइमर यानी कि द्विमर बनाते हैं, यानी कि क्या हो जाएगा उसका डबल हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा डबल। अगर सेम होंगे तब भी डबल हो जाएगा, डिफरेंट होंगे तब भी उस तरह के दो मॉलिक्यूल बन जाएंगे आपके, ठीक है। यहाँ पर एक आपका सी एल, सी एल वाला मुक्त मूलक है, दूसरा भी आपका सी एल मुक्त मूलक है, ठीक है, दोनों क्लोरीन के मुक्त मूलक हैं। अब ये दोनों क्या करेंगे, आपस में संयोग करेंगे, क्या करेंगे, आपस में संयोग करेंगे, ठीक है। इनका क्या हो जाएगा, यहाँ पर संयोजन हो जाएगा या संयोग हो जाएगा, संयोग हो जाएगा तो क्या बन जाएगा इसका डाइमर सी एल टू बन जाएगा। क्या बन जाएगा आपका C L two, C L two आपका बन जाएगा। इसी को हम कहते हैं डाइमर, क्या कहते हैं डाइमर या द्विमर, ठीक है। दूसरा ले लो सी एच थ्री, तो सी एच थ्री इसमें कार्बन पे एक आ जाएगा आपका फ्री रेडिकल, दूसरा क्या है आपका सी एल, तो इस पे एक सी एल पे फ्री रेडिकल है। तो ये दोनों आपस में संयोग करेंगे और क्या बना लेंगे सी एच थ्री सी एल, क्या बना लेंगे सी एच थ्री सी एल बना लेंगे, ठीक है। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा संयोग हो जाएगा, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है दोनों क्रियाओं में संयोग हो रहा है, ठीक है। दूसरे की अगर हम बात करें तो कह रहा है सम अनुपाती क्रिया कैसे हो जाएगा, डिस्पोर डिसप्रोपोर्शियोनेशन कैसा हो जाएगा, समानुपाती अब क्रिया डिस्प्रो डिस्प्रोपोर्शियोनेशन इसको कहते हैं। कह रहा है इस अभिक्रिया में दो मुक्त मूलकों, कैसे होंगे, दो मुक्त मूलकों के मध्य हाइड्रोजन का स्थानांतरण होता है। तो इस अभिक्रिया में क्या होगा, दो मुक्त मूलक आपको दे रखे होंगे जिनके बीच में हाइड्रोजन का स्थानांतरण यानी कि एक जगह से दूसरी जगह आपको हाइड्रोजन जाता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो आपको मुक्त मूलक दे रखे हैं, सी एच टू यहाँ पर है और इस पर क्या है आपका एक फ्री रेडिकल, और ये आपका क्या हो जाएगा सी एच थ्री और ये सी एच टू, इस पर भी आपका क्या है एक फ्री रेडिकल। अब यहाँ पर देखो ये दो मुक्त मूलक आपको दिखाई दे रहे हैं, इनमें क्या होगा, इनमें क्या होगा सी एच थ्री और इस पर क्या है फ्री रेडिकल, इस पे सी एच थ्री और इस पे C H two free radical, ये दो आपको फ्री रेडिकल दिखाई दे रहे हैं। इन दोनों में क्या होगा हाइड्रोजन का स्थानांतरण, या तो यहाँ से हाइड्रोजन यहाँ पहुंचेगा या तो यहाँ से हाइड्रोजन यहाँ पहुंचेगा, कहाँ पहुंचेगा ये हमें देखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अगर हम बात करें एक फ्री रेडिकल आपका यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर क्या है सी एच थ्री, यानी कि कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है हाइड्रोजन तीन और सिंगल बॉन्ड सी एच टू, इस पर क्या है फ्री रेडिकल। अब देखो अगर यहाँ से हम एक हाइड्रोजन को निकाल दें, ठीक है, एक हाइड्रोजन का हम क्या कर दें समविखंडन कर दें, क्या कर दें समविखंडन, तो एक हाइड्रोजन पर इलेक्ट्रॉन आ जाएगा एक अयुग्मित, एक आपका कार्बन पे आ जाएगा। तो अब देखो इस पे कार्बन इनके बीच में क्या हो जाएगा एक बॉन्ड बन जाएगा और दो हाइड्रोजन, तो ये क्या किस में बदल जाएगा, ये बदल जाएगा आपका C H two double bond C H two में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो एक हाइड्रोजन है आपका ये कहाँ पहुंच जाएगा, जहां एक फ्री इलेक्ट्रॉन इसको दिखाई दे रहा है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन इसको दिखाई दे रहा है, ये वहां पहुंच जाएगा और ये क्या बना लेगा, सी एच थ्री और सी एच थ्री, क्या बन जाएगा, C H three single bond C H three. तो दो चीज़ें बन जाएंगी, एक आपका C H three single bond C H three बन जाएगा, दूसरा बन जाएगा C H two double bond C H two, क्या बन जाएगा, C H three single bond C H two C H three और C H two double bond C H two, यानी कि एथेन और एथिलीन दो यहाँ से आपके यौगिक बन जाएंगे, ठीक है। दो मुक्त मूलक दे रखे हैं, तो यहाँ पर आपको हाइड्रोजन का ट्रांसफर हो रहा है, यहाँ तीन हाइड्रोजन लगे हुए थे जिसमें से एक काम ने क्या करवा करवा दिया, संविखंडन करवा दिया, एक फ्री रेडिकल इस पे आएगा, दूसरा कहाँ जाएगा आपका हाइड्रोजन पे, हाइड्रोजन वाला यहाँ पहुँच जाएगा और ये फ्री रेडिकल क्या होगा, कार्बन वाला इस कार्बन के साथ में बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। कार्बन कार्बन के बीच में दो बॉन्ड यहाँ पर बन जाएंगे। थर्ड अगर हम बात करें तो कह रहा है पृथक्करण, क्या तीसरा आपका है पृथक्करण, ठीक है, एब्स्ट्रैक्शन। तो यहाँ पर पृथक्करण की अगर हम बात करें तो कह रहा है एब्स्ट्रैक्शन, कह रहा है मुक्त मूलक किसी संतृप्त कार्बनिक यौगिक, संतृप्त कार्बनिक यौगिक मतलब कार्बन कार्बन के बीच में कितना होगा आपका सिंगल बॉन्ड मिलेगा, उसको कहते हैं हम संतृप्त कार्बन यौगिक से एक परमाणु प्राय क्या होगा, हाइड्रोजन परमाणु, मोस्टली क्या मिलेगा आपको, हाइड्रोजन परमाणु को पृथक कर लेता है, क्या कर लेता है, पृथक कर लेता है। तो मुक्त मूलक क्या करेगा, किसी संतृप्त कार्बनिक यौगिक से एक हाइड्रोजन परमाणु को क्या कर लेगा, पृथक कर लेगा, ठीक है। मोस्टली क्या होगा आपका, हाइड्रोजन परमाणु होगा। तो ये आपका Cl दे रखा है, ठीक है। Cl क्या है आपका, मुक्त मूलक, इस पे एक इलेक्ट्रॉन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है इस पे। दूसरा क्या है आपका, दूसरा है आपका CH3, क्या है, CH3, ठीक है, H single bond CH3, ठीक है। वैसे क्या लिखा हुआ है, ये CH4 है, लेकिन H क्या है, थोड़ा अलग कर दिया, ठीक है। एक हाइड्रोजन को हमें यहाँ से क्या करना है, हटाना है, क्या करना है, प्राय हाइड्रोजन परमाणु को पृथक कर लेता है कौन, ये वाला, ये वाला आपका फ्री रेडिकल, ठीक है। तो ये इस वाले जो ये जो बॉन्ड है कार्बन हाइड्रोजन के बीच का, इसका क्या हो जाएगा, समविखंडन, एक रेडिकल यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर। अब ये जो रेडिकल है हाइड्रोजन वाला, ये कहाँ चला जाएगा, क्लोरीन के पास में, और क्या बना लेगा, HCl बना लेगा, ठीक है, क्या बना लेगा, HCl, और ये आपका CH3 free radical बन जाएगा, क्या बन जाएगा, CH3 मुक्त मूलक, क्या बन जाएगा आपका, CH3 free radical यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका पृथक्करण। कह रहा मुक्त मूलक की संरचना, इसकी संरचना किस तरह से होती है, कह रहा स्ट्रक्चर ऑफ फ्री रेडिकल, कह रहा है इसका केंद्रीय परमाणु, केंद्रीय परमाणु, ठीक है, जो सेंटर में होता है उसे हम कहते हैं केंद्रीय परमाणु। केंद्रीय परमाणु पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, जो केंद्रीय परमाणु होता है उस पर कैसा होता है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, यानी कि केवल एक इलेक्ट्रॉन होगा या तीन इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, एक या एक से अधिक भी हो सकता है। त्रिकोणीय हाइब्रिडीकृत अर्थात sp2 hybrid अवस्था में होता है। कौन सी अवस्था में होता है, sp2 hybrid अवस्था में आपको देखने को यहाँ पर मिलता है कुछ इस तरह से, ठीक है।
अतः मुक्त मूलक समतलीय होता है। मुक्त मूलक ऐसा होता है आपका प्लेन में होता है, ठीक है, एक प्लेन में कुछ इस तरह से, ठीक है, जैसे कॉपी रख दो प्लेन में इस तरह से। तथा दो बंधों के मध्य बॉन्ड एंगल कितना होता है आपका 120 का यहाँ पर बॉन्ड एंगल आपको देखने को मिल जाता है, का बंध कोण होता है। और कह रहा है केंद्रीय परमाणु कार्बन परमाणु पर एक बिहाइड्रोजन बिहाइड एक बिना हाइब्रिडीकृत, कैसा, बिना हाइब्रिडीकृत मतलब कि जो हाइब्रिडाइजेशन में भाग नहीं लेता है, पी ऑर्बिटल रहता है। कैसा ऑर्बिटल रहता है, पी ऑर्बिटल रहता है, जो हाइब्रिडाइजेशन में भाग नहीं लेता है, कुछ इस तरह से, ठीक है। कह रहा है जिसमें एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, जिसमें एक क्या होगा आपका, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है। कह रहा है इस ऑर्बिटल की एक लोब अन्य ऑर्बिटल के तल के ऊपर तथा दूसरा लोब तल के नीचे रहता है। कहाँ रहता है, अब एक लोब, ये जो आपको एक लोब दिखाई दे रहा है ये कहाँ होगा, बिल्कुल प्लेन के ऊपर, दूसरा लोब कहाँ होगा, बिल्कुल प्लेन के नीचे, ठीक है, एक ऊपर और दूसरा आपका नीचे होगा, ठीक है। कह रहा है इसकी त्रिविमीय संरचना निम्न प्रकार होती है, इसकी जो संरचना होती है वो कुछ इस तरह से होती है, ये देख लो आप, ये रही इसकी संरचना। अब देखो ये क्या है आपका, ये तीन बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। ये क्या है आपका कार्बन परमाणु, ठीक है, क्या है कार्बन परमाणु, जिसका ये एक लो, ये आपका एक पी ऑर्बिटल है जो कैसा है, बिना हाइब्रिडीकृत, कैसा है, बिना हाइब्रिडीकृत, मतलब इसमें इसने हाइब्रिडाइजेशन में भाग नहीं लिया है, ठीक है। और इसमें क्या होगा आपका एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, क्या होगा, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, ठीक है। इसलिए ये क्या कहलाएगा आपका मूलक कहलाएगा। अब देखो कार्बन की अगर हम हाइब्रिड हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, तीन बंद है तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा sp2, क्या हो जाएगा sp2 hybridisation हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये जो आपका लोब दिख रहा है अनहाइब्रिडीकृत पी ऑर्बिटल तल के ऊपर, ये जो है अनहाइब्रिडीकृत ऑर्बिटल है, पी ऑर्बिटल है जो कि तल के ऊपर है। ये दूसरा क्या है, ये भी अनहाइब्रिडीकृत पी ऑर्बिटल है जो कि कहाँ है आपका, तल के नीचे है आपका, ठीक है। देखो एस एस पी टू, ये जो बॉन्ड है ये क्या है, एस एस पी टू, यानी कि इसमें क्या है, एक आपका एस ऑर्बिटल रहा है, ठीक है, क्या रहा है, एस ऑर्बिटल, इसमें भी एक एस ऑर्बिटल रहा है, दूसरा क्या रहा है, पी ऑर्बिटल, इसमें भी दूसरा क्या है, पी ऑर्बिटल, और इसमें क्या है आपका एस पी, ये जो है ये किसका है, एक एस और पी दो से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, एस पी स्क्वायर, ये संकरण है इसका, ठीक है, कार्बन का। लेकिन यहाँ पर ये जो बॉन्ड है ये किस किस से मिलके बने, एक इसमें आपका क्या लगा है, एस ऑर्बिटल लगा है इस वाले को बनाने में, और दो क्या लगे हैं, पी स्क्वायर, ठीक है, एस एस पी स्क्वायर, ठीक। यहाँ पर भी क्या है, क्या है, एस और एस पी स्क्वायर, ठीक है, एक एस का है, दूसरा क्या है, एस पी स्क्वायर बन गया, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कार्बन इसका फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, किसका, मुक्त मूलक का फॉर्मेशन, यानी कि स्ट्रक्चर, संरचना, संरचना ये होगी आपकी संरचना। इसके नामकरण कैसे करते हैं, जो हमारे मुक्त मूलक होते हैं, फ्री रेडिकल होते हैं, उनका नामकरण किस तरह से करते हैं, ठीक है। ये कुछ ज़्यादा नीचे पहुंच गया, ये तो फिर से वहीं पहुंच गया। ये है इनका संरचना हो गई, पृथक्करण हो गया, ये आपकी संरचना। नामकरण की अगर हम बात करें, जो हमारे मुक्त मूलक होते हैं उनके नामकरण की अगर हम बात करें, ठीक है, नोमेनक्लेचर कह रहा है इनका नामकरण एल्किल समूह, ठीक है, या अन्य समूह के नाम के आगे मुक्त मूलक लिखकर करते हैं। इनका जो नामकरण होता है मुक्त मूलक का, वो किस तरह से करते हैं, कोई भी एल्किल समूह हो, ठीक है, उनके या उसके अलावा कोई आपका अन्य समूह हो सकता है, उसके नाम के आगे मुक्त मूलक लिखकर करते हैं। जैसे यहाँ पर बात करूँ मैं सी एच थ्री, क्या है सी एच थ्री, इस पर एक फ्री रेडिकल है, तो सी एच थ्री को हम क्या कहते हैं, मैथिल। उसके आगे क्या लिखना है, एक आप केवल मूलक लिख देना, तो मैथिल मूलक हो जाएगा। ये क्या होता है आपका एसिटिल, ठीक है, क्या होता है एसिटिल एसिड, ठीक है। C H three C W H की अगर हम बात करें तो क्या हो जाता है एसिटिक एसिड, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन से एक हाइड्रोजन निकल गया, तो इसको हम क्या कहेंगे, एसिटिल युक्त मूलक, एसिटिल मुक्त मूलक, क्या हो जाएगा आपका एसिटिल मुक्त मूलक आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आपका स्थायित्व यानी कि स्टेबिलिटी, कौन सा सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा ये आपको ऑर्डर इनमें बताना है, ठीक है, कौन सा सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, तो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा। स्टेबिलिटी की अगर हम बात करें तो कह रहा है इनका स्थायित्व क्रम, इनका स्थायित्व निम्न क्रम में होता है। मैथिल मूलक सबसे कम स्थायी होगा, मैथिल मूलक आपका क्या होता है सबसे कम स्थायी, तथा तृतीय ब्यूटिल मूलक सबसे अधिक स्थायी होता है, ठीक है। मैथिल मूलक यानी कि सी एच थ्री, ये कैसा होगा आपका सबसे कम स्थायी, ठीक है। उसके बाद आपका जो तृतीयक ब्यूटिल मूलक होगा वो सबसे ज़्यादा स्थायी होगा, तो ये आपका कम स्थायी हो जाएगा। यहाँ पर ये उल्टा लगा हुआ है, नहीं नहीं सही है, ये गलत हो गया, ये ये आपका कम स्थायी हो जाएगा। उसके बाद आपका ये आ जाएगा और उसके बाद आपका कुछ इस तरह से आ जाएगा, ये गलत, ठीक है, इस तरह से ये आपका हो जाएगा तृतीय ब्यूटिल, तृतीय ब्यूटिल मुक्त मूलक, यानी कि ये आपका थ्री डिग्री हो जाएगा, ये आपका टू डिग्री हो जाएगा, ये आपका कैसा हो जाएगा वन डिग्री। तो स्टेबिलिटी का क्रम आपका ये हो जाएगा, ठीक है, थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा, फिर आपका टू डिग्री, फिर आपका वन डिग्री, और उसके बाद एथिल मैथिल मुक्त मूलक, ठीक है, ये आपका सबसे कम स्थायी हो जाएगा। मैथिल मुक्त मूलक, वन डिग्री मुक्त मूलक, टू डिग्री एंड थ्री डिग्री, ये आपका स्टेबिलिटी का ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। कुछ यहाँ पर कंजुगेशन दे रखा है, कंजुगेशन में क्या होता है देखो, संयुग्मन कंजुगेशन तथा अनुनाद, कंजुगेशन या अनुनाद की कह रहा है के कारण मुक्त मूलक अधिक स्थायी हो जाता है। किसके कारण? कंजुगेशन और अनुनाद के कारण जो हमारा मुक्त मूलक है वो कैसा हो जाता है, अधिक स्थायी होता है। जैसे बात कर रहा है एथिल मुक्त मूलक अनुनाद के कारण अधिक स्थायी हो जाता है, एथिल मुक्त मूलक अनुनाद के कारण क्या हो जाएगा आपका, अधिक स्थायी हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर है आपका C H three C H two double bond C H single bond C H two, इस पर क्या है आपका एक फ्री रेडिकल यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, संयुग्मन होगा, ठीक है, कंजुगेशन हो जाएगा, ठीक है। तो कंजुगेशन किस तरह से होगा, देखो ये जो बॉन्ड है ये बॉन्ड दो भागों में टूट जाएगा, ठीक है, समविखंडन हो जाएगा, एक फ्री रेडिकल यहाँ और दूसरा फ्री रेडिकल आपका यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अब जब फ्री रेडिकल आपका यहाँ वहाँ हो जाएगा तो एक फ्री रेडिकल, ये फ्री रेडिकल, ये आपस में क्या कर लेंगे, यहाँ पर बॉन्ड बना लेंगे और एक फ्री रेडिकल इस वाले कार्बन पे आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कार्बन पे फ्री रेडिकल आ गया और इन दोनों के बीच में क्या बन गया आपका बॉन्ड बन गया। तो ये क्या हो गया आपका संयुग्मन हो गया, यानी कि कंजुगेशन आपको इसमें देखने को मिल रहा है। तो एक ऐसा हो जाएगा मोर स्टेबल हो जाएगा, ठीक है, अधिक स्थायी हो जाएगा। दूसरा कह रहा है इसी प्रकार बेंजन बेंजाइल मुक्त मूलक भी अनुनाद के कारण अधिक स्थायित्व ग्रहण कर लेता है। जो हमारा बेंजाइल होता है वो भी मुक्त मूलक के कारण अधिक स्थायित्व को ग्रहण कर लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात करें बें, बेंजिल कार्बोनियम आयन, किसकी, बेंजिल कार्बोनियम आयन की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको सी एच टू दिखाई दे रहा है प्लस, और ये आपका जो है बेंजीन दिखाई दे रहा है। तो इस बेंजीन रिंग में जो आपके पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं ये क्या करते हैं, रोटेट करते रहते हैं, ठीक है, डिलोकलाइज होते रहते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो इनके बीच में अब क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, डबल बॉन्ड बन गया, प्लस चार्ज यहाँ पर आ जाएगा। अब ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, इन दोनों के बीच में बॉन्ड बन जाएगा। ये क्या हो गया, हाँ यहाँ पर बॉन्ड बनेगा, ठीक है, यहाँ इलेक्ट्रॉन, यहाँ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर कैसा आ जाएगा प्लस का चार्ज, तो यहाँ पर बन गया आपका बॉन्ड। अब क्या होगा, नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप में ये वाला बॉन्ड आपका टूटेगा और यहाँ बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, ये बॉन्ड टूटा और इनके बीच में बॉन्ड बन गया आपका, यहाँ बन गया, और यहाँ पर कैसा आ जाएगा आपका प्लस का चार्ज आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप की अगर हम बात करें तो दोबारा से ये यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है, सॉरी दोबारा से ये इलेक्ट्रॉन आपके यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर कैसा आ जाएगा प्लस का चार्ज, और इनके बीच में क्या हो जाएगा बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। तो फर्दर वही स्ट्रक्चर जो शुरू में हमारे पास था वही हमें दोबारा से देखने को मिल जाएगा, ठीक है, सी एच टू प्लस, और बॉन्ड आपका कहाँ जाएगा, एक यहाँ बन जाएगा, एक यहाँ, एक यहाँ बन जाएगा, ठीक है। तो ये इनमें क्या है हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिल रहा है, इसलिए क्या हो जाता है ये अधिक स्थायी हो जाता है, ठीक है, स्थायित्व ग्रहण कर लेता है, ठीक। तो ये तो था आपका मुक्त मूलक या फ्री रेडिकल पर एक डिटेल्ड नोट था, ठीक है, विस्तृत में हमको लिखना था इसलिए थोड़ा लॉन्ग हो गया। I hope कि आपको समझ में आया होगा। और सबसे पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है, पढ़ाई से संबंधित। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thank you.